वेलकम टो शानियोस नेनमी रहीम इरोज वार्तलोनी मुख्यम से देख मस्जिद और आगे हम लोग दौरा किये इस दौरे में हमारे साथ शहर के जॉइंट सीपी एसबी यहां के एसीपी चार मिनार हमारे एसेचो साहब रैपीड अक्शन फोर्स के असिस्टेंट कमांडेंट साहब इंस्पेक्टर साहब और पूरे रैपीड अक्शन फोर्स के लोग हम लोग इस दौरे में देखे कि सबसे पहले तो बहुत खुशी की बात हुई कि केवल अपनी safety के लिए नहीं, केवल अपने परिवार के safety के लिए नहीं, अपने परोसी के safety के लिए, अपने महले वाले के safety के लिए, अपने शहर वाले के safety के लिए, हमारे सभी भाई बहन, धर के अंदर, रात में, curfew type of situation में, अपने आपको रखे हैं, यह देखकर बहुत ख लोकडाउन में यह केवल अपने आपको बचाने के लिए नहीं है ये अपने पडोसी अपने महले वाले अपने सभी को बचाने के लिए इसलिए मैं तहें दिल से आप सभी का शुक्रिया आदा करता हूं दिल में थोड़ी दुख भी है थोड़ा दर्द भी है कि रमजान के इस महीने में जो ये सबसे बड़ा फेस्टिवेल का महीना है इसमें आप लोगों को घर के अंदर रहना पड़ रहा है इसलिए थोड़ी दुख भी है लेकिन क्या कर सकते हैं शहर की सेफटी देश की सेफटी सबसे बड़ी चीज है और इसलिए आप लोगों ने जो ये सैक्रिफाइस किया है ये कुर्बानी दी है कि घर के अंदर रहके इबादत करें ये काबिले तारीफ है और मैं जरूर समझता हूं कि उपर से अल्ला सुभानावत आला ये देख र हमारे खेदरबाद के लोग को हमारे इंडिया के सभी लोगों को इस वबा के कारण हुआ है और इसमें जो लोगों ने अपनी जरूरतों की कुर्बानी की है जो गरीब लोग को तकलीफ हुई है जिनकी रोजी रोटी कुछ कम हुई है उन सब को जरूर अल्ला सुभानावत साला कॉम्पनसेशन देंगे आगे मुझे इसका पूरा भरोसा है आज जगने की रात और फिर दो दिन के बाद जमातुल विदा कि इस तरह के फेस्टिवेल में जो एक अपने उपर सेल्फ कंट्रोल एक संजम एक अपने आप को रोक के रखने का जो एक मिसाल पेश किया है आप लोगों ने वो आगे बहुत दिनों तक लोगों के जहन में रहेगा और याद रखेंगे दस साल के बाद 50 साल के बाद जब इतिहास लिखा जाएगा तो आज का जो साल है ये 2020 जब इसकी चर्चा होगी जब इसके बारे में बात होगा कि कोरोना वाइरस के समय क्या क्या हुआ तो इस पाक महीने रमजान को ज़रूर याद किया जाएगा ये अपने किसम का एक यूनीक रमजान रहा और मुझे पूरा विश्वास है कि आप और हम मिलकर जिस तरीके से गवर्मेंट के बताए हुए डाइरेक्शन्स पर एक साथ चल रहे हैं दूसरे देशों के कंपैरिजन में दूसरे शहरों के कंपैरिजन में हैदराबाद शहर सबसे पहले इस चीज़ से बाहर निकलेगा और इसमें मैं आप लोगों से पूरी उमीद करता हूँ खास करके अपने छोटे बच्चों को मिलकुल घर से ना निकलने दे बार-बार हम लोग इस चीज़ का जिक्र करते हैं कि छोटे बच्चे और बज़ुर्ग दोनों के ऊपर ये कोरोना वाईरिस का कुछ ज़्यादा असर रहता है इसलिए आपकी और हमारी जिम्मेवारी है कि घर के बज़ुर्ग और छोटे बच्चों को बिलकुल बचा कर रखें इकनॉमिक रीजन के कारण कुछ लॉकडाउन में कंसेशन्स रियायत दी गई है गवर्मेंट के तरफ से अल्टरनेट शॉप्स भी ओपिन किये गए है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि अभी वाइरस चला गया वाइरस अभी है और वाइरस अभी रहेगा इसलिए इससे बचने के लिए जो बताई हुए तरीके हैं साबून और पानी से हाथ धोना सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना फेस पर हमेशा मास्क लगा कर रहना इन सब चीजों का एक डिसिप्लिन से अभी भी सबको जरूर इसको रखना है और इसका पालन करना है हमारे तेलंगाना गवर्मेंट के तरफ से आज जितनी भी ट्रेंस गई हैं अब तक माइग्रेंट लेबरर्स के लिए एक लाख से जादा लोग अभी तक जा चुके हैं जैसा कि हमारे सी अम साहब ने पहले कहा था कि जब तक जो भी तेलंगाना में रहेंगे घाना को जाना चाहता है अपने फैमली से मिलने के लिए तो उसकी भी इंतजामात किये गई है और हर दिन लगभग 10 से 15 ट्रेन पिछले 15 दिनों से जा रही है और इन माइग्रेंट लेबरर से बात करने से पता चला कि 95% लोग अपने फैमिली से मिलकर महीने डेड़ महीने में वापस आएंगे और वापस जो उनकी रोजगार है यहां काम करने का जो साइट है वहाँ दुबारा आएंगे इस तरह की मुश्किलें जिन्दगी में आती हैं और इस तरह की मुश्किलों में यही देखना पड़ता है कि हम और आप एक मिलकर यूनिटी के साथ कैसे रह रहे हैं और आज इस रमजान के पात महीने में सब लोगों ने मिलकर यह दिखा दिया कि देश का जो इंट्रेस्ट है जो देश का हित है वो सबसे उपर है चाहे वो कोई भी हो हम लोग सब अपने पड़ोसी की इज़त करते हैं और हम सब यहीं चाहते हैं कि केवल हम ही सेफ नहीं रहे हमारे पड़ोसी भी सेफ रहे तो एक बार फिर पूरे हैदराबाद सिटी पुलीस के तरफ से मैं आप सब को मुभारक बात पेश करता हूं और आपको सेलूट करता हूं कि आपने जो डिसिप्लिन आपने जो सेल्फ कंट्रोल का एक नमोना पेश किया वो रहती दुनिया तक याद किया जाएगा शुक्रिया इा इस ताट इस अपने आप शन्ने आप करता है झाल झाल झाल